So, Hey What's Up Guys दोस्तो आज किस वीडियो में हम Realme Buds 2 के अन्बोक्सिंग करने वाले हैं जो कि Realme के तरफ से आता है दोस्तो Realme ने अभी तक वायर वाली दो यारफोन ही लोंच की है इससे पहले Realme Air Buds को लोंच किया गया था अगर आप भी Realme Buds 2 को पर्चेज करना साथे हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप वहाँ पर जाकर इसको पर्चेज कर सकते हैं तो आज के वीडियो बहुत इंड्रस्टिंग होने वाली है इस वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं अगर आप ने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिपिकेशन बैल को भी उनका लीजिए सो यह जदा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं जल्दी से वीडियो को इस्टार्ट करते हैं दोस्तों हमारी चैनल पर एमाई एरफोंस बेसिक का गिववे चल रहा है अगर आपने अभी तक गिववे में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो अब जाकर कर सकते हैं उस वीडियो का लिंक में आई बटन में दे दूँगा अब हम इस Realme Birds 2 के अन्बोक्सिंग करते हैं यहाँ पर आपको इयरफोंस एक ऐसे वाइट बोक्स में पैक देखने मिल जाते हैं बोक्स पर देखते हैं तो Realme Birds 2 लिखा हुआ है और नीचे देखेंगे तो फिल्दा रियल बेस लिखा हुआ है और बोक्स पर इयरफोंस की फोटो भी लगी हुई है अगर हम बोक्स के बैक साइट की बात करें तो यहाँ पर आपको इसके कुछ फीचर्च के बारे में बताए गया है जैसी की 11.2 mm बेस बुश्ट ड्राइवर ब्यूल्ट इन मेगनेट्स जो की आपको इस इयरफोंस के साथ ही मिलता है रियल्मी के पहले वाली इयरफोंस रियल्मी इयरबड्स के साथ नहीं मिलता है इसके लावा डूल एंटी ट्विनिंग केबल भी मिलती है और केबल को इकटा रखने के लिए केबल ओर्गनेजर भी मिल जाता है और इसके नीचे यहाँ पर इसके कुछी स्पेस्पिकेशन के बारे में बताया गया है तो चलिए अब हम बोक्स को ओपन करते हैं बोक्स को ओपन करने पर आपको यहाँ पर एक और बोक्स मिल जाता है जिसमें ये फोन को पैक किया गया है यहाँ पर आपको अलगलग साइज के फोर एक्स्ट्रा इयरबट्स में मिल जाते हैं जिनको आप अपने एयर की साइज के साब से लगा कर यूज में ले सकते हैं। दोस्तों हम एयरफोंस को बाहर निकालते हैं। एयरफोंस की बिल्ड क्वालिटी तो एकदम अच्छी देखने मिल जाती है। इसके साथ ही एयरबट्स पर मेगनेट दी हुए है। जिससे आप इन दोनों एयरबट्स को आपस में चिपका कर रख सकते हो। यहाँ पर आपको वॉल्यूम प्लस माइनस करने के लिए बटन्स दी हुए हैं। इसके साथ ही कोल रिसीव करने के लिए इनके बीच में एक बटन ओर दिया हुए है। इसके लावा इस बटन का यूज़ आप म्यूजिक को पॉस्ट करने मिप कर सकते हो। यहाँ पर आपको यह एक केबल और्गनेजर मिलता है। इससे आप अपनी यहरफोन की केबल को मोड कर बांच सकते हो। इसके साथ यह आपको यहाँ पर एक मजबूद केबल मिल जाती है। जिसके तूटने के बहुत कम चांस रहते है। आई होप आपको आज की अन्बोक्सिंग वीडियो पसंद आए होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरू कीजेगा। अगर आप हमारी चैनल पर न्यूवी हो रहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिपिकेशन बैल को भी ओन कर लिजे। तो आज किस वीडियो में इतना ही फिर्म लेंगे को न्यूवी वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद।